सो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो रिएक्शन का ट्रिक हम देखने वाले हैं वो है cannizzaro reaction. Cannizzaro reaction में सबसे पहले एक ऐसा एल्डिहाइड लिया जाता है जिसमें अल्फा एच अवेलेबल नहीं होता है। कॉन्सेंट्रेटेड एल्कली की प्रेजेंस में one of the unit gets oxidised and another gets reduced. एक का ऑक्सीडेशन होता है, दूसरे का रिडक्शन होता है। डाउट ये आता है कि सर अगर वो यूनिट्स अलग-अलग हैं तो कौन ऑक्सीडाइज होगा, कौन रिड्यूस होगा। तो इसका ट्रिक ये है कि जो छोटू होता है वो ऑक्सीडाइज होता है और जो मोटू होता है यानी जो बड़ा मॉलिक्यूल होता है वो क्या होता है, रिड्यूस। तो इससे आपको हमेशा याद रहेगा क्योंकि मोटू जो है उसको रिड्यूस होने की ही जरूरत है। तो मोटू का रिडक्शन होकर अल्कोहल बनेगा और छोटू का ऑक्सीडेशन होकर एसिड का सॉल्ट बनेगा, because basic medium यहां अवेलेबल है। All the best.